नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। मध्य प्रदेश में ठाकुरों का विरोध देख चुकी बीजेपी अब किसी तरह के रिस्क लेने के मूड में नहीं है। तीन चरणों के चुनाव के बाद बीजेपी ने अचानक अपनी स्ट्रैटेजी में बड़ा बदलाव किया है। इसकी शुरुआत कौशांबी में होने वाली बीजेपी के मुख्य रणनीतिकार और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की सभा से होने की संभावना है। माना जा रहा है कि इस सभा में प्रतापगढ़ से राजा भैया अमित शाह के साथ मंच पर होंगे, तो जौनपुर से धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला रेड्डी भी अमित शाह के सुर में सुर मिलाती नजर आएंगी। इन दोनों दिग्गज ठाकुर नेताओं के अमित शाह के मंच पर होने का संदेश पूरे उत्तर प्रदेश में तो जाएगा ही, इसका असर देश के अन्य ठाकुर बाहुल्य सीटों पर भी पड़ने की संभावना है। खासतौर पर उत्तर प्रदेश की कौशांबी और प्रतापगढ़ लोकसभा सीट मुख्य फोकस है। इन दोनों लोकसभा क्षेत्रों में ठाकुरों की तादाद काफी ज्यादा है। बीजेपी किसी भी हाल में इन्हीं अपने पक्ष में करने की तैयारी में जुट गई है। इसी लक्ष्य को देखते हुए बारह मई को गृह मंत्री अमित शाह का कार्यक्रम यहां रखा गया है। विनोद सोनकर के विरोधी रहे हैं राजा भैया। वैसे तो अमित शाह कौशांबी से भाजपा के प्रत्याशी विनोद सोनकर का प्रचार करने आ रहे हैं। वह बाबागंज विधानसभा क्षेत्र के हीरागंज नगर पंचायत स्थित सिद्धपीठ मां नायर देवी धाम में जनसभा को संबोधित करेंगे। चूंकि अब तक राजा भैया बीजेपी उम्मीदवार विनोद सोनकर का विरोध कर रहे थे, लेकिन पिछले सप्ताह बेंगलुरु में राजा भैया और अमित शाह की मुलाकात के बाद स्थिति काफी बदल गई है। लोगों के मन में अब ये सवाल है कि क्या इस जनसभा के दौरान राजा भैया विनोद सोनकर के समर्थन में कुछ कहेंगे या सिर्फ प्रमुख विपक्षी दल पर ही हमला करेंगे। इस बार के लोकसभा चुनाव में राजा भैया की पार्टी जनसत्ता दल लोकतांत्रिक चुनाव मैदान में नहीं उतरी है। विनोद सोनकर और जनसत्ता दल के नेताओं में हमेशा ही वाद विवाद की स्थिति बनी रही है। हाल ही में अक्षय प्रताप सिंह गोपाल जी ने विनोद सोनकर के खिलाफ बयान भी दिया था। बीजेपी के लिए यह जनसभा ठाकुर वोट बैंक के हिसाब से काफी जरूरी मानी जा रही है, क्योंकि बीजेपी जानती है कि कौशांबी और प्रतापगढ़ दोनों सीटों पर राजा भैया की पकड़ काफी मजबूत है। इसके साथ ही राजा भैया के साथ मंच साझा करने से कौशांबी के साथ साथ प्रतापगढ़ के लोग भी बीजेपी की तरफ रुख कर सकते हैं। इस जनसभा में अमित शाह और राजा भैया के बीच नया राजनीतिक समीकरण देखने को मिलेगा। सूत्रों के मुताबिक इस बात का भी संकेत मिल रहा है कि यूपी में जून के बाद राजा भैया योगी मंत्रिमंडल का हिस्सा बन सकते हैं। कौशांबी और प्रतापगढ़ दोनों सीटों पर पकड़ बनाने के लिए बीजेपी की नई रणनीति अपनाई है, जिसमें ठाकुर नेताओं को बीजेपी अपने मंच पर ला सकती है। जानकारी के मुताबिक दस मई को दिल्ली में दूसरे ठाकुर नेता धनंजय सिंह ने भी अमित शाह से मुलाकात की।
यह मुलाकात लगभग पैंतालीस मिनट तक चली। दोनों नेताओं की हुई मुलाकात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि बाहुबली धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला भी अमित शाह के साथ चौदह या पंद्रह मई को मंच पर दिखाई दे सकती हैं। श्रीकला को साथ लाने का मकसद जौनपुर सीट पर ठाकुर समाज को एकजुट करने का है। बीजेपी दोनों ठाकुर नेताओं के साथ मंच साझा करके एक साथ होने का संदेश देगी और ठाकुर वोट बैंक को अपनी तरफ खींचेगी। वहीं दूसरी तरफ रायबरेली और कैसरगंज की हाई प्रोफाइल सीटों पर सबकी निगाहें टिकी है। रायबरेली गांधी परिवार को कैसरगंज हैवीवेट सांसद Brij Bhushan शरण को लेकर चर्चा में है। भाजपा ने दोनों ही सीटों पर बेहद सधे में कदम बढ़ाया है। पश्चिम की कुछ सीटों पर क्षत्रियों की नाराजगी से सबक लेकर पार्टी ने रायबरेली कैसरगंज में ठाकुर चेहरों पर ही दाव लगाया है। वहीं कैसरगंज की टिकट की घोषणा में एक तीर से दो निशाने साधने का प्रयास किया गया है। एक और जहां ब्रजभूषण का टिकट काटकर विपक्षी दलों को भाजपा को घेरने का मौका नहीं दिया गया, तो वहीं दूसरी ओर उनके बेटे को टिकट देकर ब्रजभूषण को नाराज भी नहीं किया गया है। भाजपा प्रत्याशियों को लेकर सस्पेंस खत्म हो चुका है। ब्रजभूषण सत्रहवें ऐसे सांसद हैं जो टिकट से वंचित हुए हैं। महिला पहलवानों से जुड़े विवादों में ब्रजभूषण की बुरी तरह घिरने के बाद भाजपा नेतृत्व उन्हें लेकर नफा नुकसान के आकलन में जुटी हुई है। पार्टी इस चुनाव में नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत महिलाओं को लेकर विशेष अभियान चला रही है। ऐसे में भाजपा नेतृत्व ब्रजभूषण को टिकट देकर कोई जोखिम उठाने को तैयार नहीं थी। ब्रजभूषण अपने समर्थकों के बीच अंतिम समय तक सस्पेंस बरकरार रखे रहे। हालांकि उन्हें पार्टी नेतृत्व ने पहले ही इशारा कर दिया था कि इस बार उन्हें लड़ाना संभव नहीं है। जहां तक उनके बेटे करण का सवाल था तो वो इसी साल फरवरी में यूपी कुश्ती संघ के अध्यक्ष चुने गए थे। डबल ट्रैप शूटिंग के राष्ट्रीय खिलाड़ी रहे हैं। अवध विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन और एल एल बी किया है। फिर ऑस्ट्रेलिया से बिजनेस मैनेजमेंट में डिप्लोमा भी किया। वहीं रायबरेली सीट पर कांग्रेस से प्रियंका गांधी के चुनाव लड़ने की चर्चाएं तेज थी। भाजपा प्रियंका को देखते हुए ही कोई भारी भरकम प्रत्याशी उतारने के मूड में नहीं थी। मगर नामांकन की तिथि खत्म होने के चौबीस घंटे पहले तक कांग्रेसी टिकट का ऐलान न होने पर भाजपा ने अपने पुराने चेहरे दिनेश प्रताप सिंह को ही बरकरार रखा। इस सीट पर राज्यसभा चुनाव के दौरान भाजपा के साथ आए मनोज पांडे भी टिकट की दौड़ में थे। वहीं एक और नाम नूपुर शर्मा का था। भाजपा ने अब तक अपने सत्रह सांसदों का टिकट काटा है। जिन सांसदों के टिकट कटे हैं उनमें Varun Gandhi, general V K Singh, Rajendra Agarwal, doctor Satyapal Singh, Rajveer Diler, Chandrasen Jadaun, Sanghmitra Maurya, Santosh Gangwar, Satyadeval Pachauri, Akshayvar Lal Gond, Upendra Rawat, Brij Bhushan Sharan Singh, Rita Bahuguna Joshi, Kesari Devi Patel, Ramesh Bind, Ramapati Ram Tripathi, Virendra Singh Mast आदि शामिल है। इनमें से बागपत सीट रालोद के खाते में जाने के चलते भाजपा सांसद बेटिकट हुए, जबकि दो सांसदों की जगह उनके बेटे को टिकट दिया गया है। इनमें बहराइच और कैसरगंज सीटें भी शामिल हैं। पश्चिमी यूपी में ठाकुर प्रत्याशी को ना उतारने और विजय रूपाला के बयान को लेकर ठाकुर समुदाय के बीच नाराजगी खुलकर दिखी। अब लोकसभा चुनाव पश्चिमी यूपी और ब्रज क्षेत्र से आगे बढ़कर अवध और पूर्वांचल के सियासी रणभूमि में होने जा रहे हैं। इन इलाकों की सीट पर ठाकुर समुदाय अहम रोल अदा करते हैं, जिसके चलते बीजेपी अब डैमेज कंट्रोल में जुट गई है ताकि पश्चिमी यूपी वाली कमी पूर्वांचल और अवध में ना रह जाए। यूपी की सियासत ने एक सप्ताह में कई बड़े कदम उठाए हैं, जिसे ठाकुर समुदाय की शिकायत से जोड़कर देखा जा रहा है। लोकसभा चुनाव के लिहाज से उत्तर प्रदेश बेहद अहम राज्य माना जाता है, क्योंकि देश की सबसे ज्यादा अस्सी सीटें यहीं से आती हैं। बीजेपी ने इस बार के चुनाव में मिशन अस्सी का टारगेट यूपी से सेट किया है, लेकिन टिकट बंटवारे के चलते ठाकुर समाज की नाराजगी पार्टी के लिए बढ़ दी थी। बीजेपी ने इस बार के चुनाव में मिशन अस्सी का टारगेट यूपी में सेट किया है, लेकिन टिकट बंटवारे के चलते ठाकुर समाज की नाराजगी ने पार्टी की मुश्किलें बढ़ा दी है। पश्चिमी यूपी में कई जगहों पर महापंचायतें करके ठाकुरों ने बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। सहारनपुर के ननौत गांव, मेरठ के कपसेड़ा, गाजियाबाद के धलौना और नोएडा के जेवर में ठाकुरों की पंचायतें हुई थी। ऐसे में पिछले दो चरणों में ठाकुर समाज की नाराजगी ने बीजेपी के लिए टेंशन बढ़ा दी है। पश्चिमी यूपी और ब्रज क्षेत्र के बाद अब जब चुनाव अवध-पूर्वांचल की तरफ बढ़ रहा है तो बीजेपी ठाकुर समुदाय को मैनेज करने में जुटी हुई है। इसके पीछे वजह यह है कि अवध और पूर्वांचल क्षेत्र में कहीं ना कहीं ठाकुर समुदाय के वोटर सियासी तौर पर काफी प्रभाव में माने जाते हैं। यही वजह है कि बीजेपी पश्चिम की गलती पूर्वांचल और अवध के बेल्ट में नहीं दोहराना चाहती, क्योंकि ठाकुरों की नाराजगी से बीजेपी के मिशन पर ग्रहण लगने का खतरा दिख रहा है। इसलिए बीजेपी अब ठाकुरों को साधने की कवायद तेजी से कर रही है। इसे तीन पॉइंट में समझ सकते हैं। जौनपुर लोकसभा सीट के बसपा के टिकट पर चुनावी मैदान में उतरी बाहुबली धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला रेड्डी ने अपने कदम पीछे खींच लिए हैं। जौनपुर सीट पर बीजेपी से कृपा शंकर सिंह चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि सपा से बाबू सिंह कुशवाहा की पत्नी शिवकन्या कुशवाहा मैदान में है। कृपा शंकर सिंह ठाकुर समुदाय से आते हैं और धनंजय की पत्नी के चुनाव लड़ने से ठाकुर वोटों में बिखराव का खतरा बना हुआ था। बीजेपी के लिए धनंजय फैक्टर एक बड़ी टेंशन बन रहा था, जिसके चलते ही उनके मैदान में हटने की स्क्रिप्ट लिखी गई। श्रीकला रेड्डी ने यह फैसला तब लिया जब धनंजय सिंह जेल से बाहर आए और बेंगलुरु में राजा भैया और अमित शाह के बीच बैठक होती है। राजा भैया और धनंजय सिंह के बीच काफी गहरे रिश्ते हैं। माना जाता है कि राजा भैया के जरिए ही धनंजय सिंह को साधने का काम किया गया है। धनंजय सिंह की छवि एक ठाकुर बाहुबली नेता की रही है और उनका सियासी असर सिर्फ जौनपुर सीट तक ही नहीं बल्कि पूर्वांचल की कई सीटों तक है। इतना ही नहीं, धनंजय सिंह ने शुरू से ही मुख्तार अंसारी के खिलाफ मोर्चा खोल रखा था और बाहुबली ब्रजेश सिंह के गुट में रहे।
इसके चलते धनंजय सिंह की अपनी सियासी पकड़ पूर्वांचल के ठाकुरों के बीच मजबूत मानी जाती है। धनंजय सिंह के जरिए बीजेपी ने ठाकुरों को सियासी संदेश देने की कोशिश की है। वो भले ही अभी खुलकर ना बोल रहे हों, लेकिन उनकी खामोशी बहुत कुछ कह रही है। दो हज़ार सत्रह के यूपी विधानसभा चुनाव में तिरसठ राजपूत विधायक जीतने में सफल रहे थे, जबकि दो हज़ार बाईस में उनचास ठाकुर विधायक बने। सूबे में ठाकुर वोटों के सियासत को देखते हुए बीजेपी ने राजा भैया से लेकर Brij Bhushan Sharan Singh और अब बैकडोर से धनंजय सिंह के डील हुई है। बीजेपी इस बात को जानती है कि अवध और पूर्वांचल में ठाकुर वोटर निर्णायक हैं, जिसके चलते हर संभव कोशिश की जा रही है। देखना यह है कि अब साइलेंट होकर धनंजय सिंह पूर्वांचल में ठाकुर वोटरों को साधने का काम करेंगे तो राजा भैया से लेकर Brij Bhushan Singh क्या सियासी गुल खिलाते हैं। आपकी क्या राय है इस रिपोर्ट को लेकर, कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।